वोजपुरी फिल्मों के जुबले स्टार दिनेश लाल यादव निरहुआ के फिल्म निरहुआ हिंदुस्तानी 3 को कमाल दिखा रही है के फिल्म के बढ़ते रिस्पॉंस को देख कर अगले कुछ लिए दिनों तक ये फिल्म ऐसे ही चली तो फिर आगे जलकर बॉर्डर का रिकॉर्ड भी पूट सकता है बॉर्डर से याद आया कि जब बॉर्डर पर वली होई थी सके कुछे दिन पहले निरहुआ का शशिकान के साथ कई दिनों तक विवाद जोरो पर रहा उसके बाद खेसारी और सुधी इसंग के विवाद पर भी निरहुआ ने कई सारे पत चुदिए खेसारी के सपोर्ट में इसलिए कई बार निरहुआ को भी Controversial King का खिताब दिया गया है इससे पहले भी निरहुआ की काफी सारी ऐसी खबरें सामने आ चुछी है जिसको देखकर Controversial King का खिताब जीतने के बायर जब निरहुआ ने इंटरव्यू दिया तो उसका सफाई देते हुए निरहुआ ने ये बताया कि मैं Controversial King बनूँ या जो बनूँ जो सफक नहीं पड़ता लेकिन इंडोस्री मेरे घर जैसी है उसकी रक्षा करना मेरा खर्तव है इसलिए अगर वहां किसी को भी परिशानी होती है किसी तरह की तो मैं खड़ा हो जाता हूँ इसमें कोई गलत नहीं है क्योंकि मैं हमेशा सच का साथ देता हूँ मुझे अच्छी चीज नहीं लगती कि मेरे घर के लोगों को कोई परिशानी दे नेक्स्ट तुनाइट नियोज दोजपुरिया से ममता की रिपोर्ट